दोस्तों, पैदल चलने के बहुत से फ़ायदे होते हैं। रोज़ाना केवल 20 से 25 मिनट पैदल चलने से आप दिल से संबंधित जितनी बीमारियाँ हैं उनसे तो दूर रहेंगे ही, साथ ही आपके शरीर का अनियंत्रित हुआ ग्लूकोज का स्तर भी संतुलित हो जाएगा। रोज़ाना 20 से 25 मिनट पैदल चलने से आपके अंदर हैप्पी हार्मोन्स का स्राव होने लगेगा। इससे आपके मूड में सुधार होगा और आप बहुत ही अच्छा महसूस करेंगे। यही नहीं, पैदल चलने से ब्लड प्रेशर भी नियंत्रित रहता है। तो दोस्तों, आइए जानते हैं पैदल चलने के कुछ ऐसे बहुत ही अद्भुत लाभ के बारे में। अगर आप बहुत तेज़ रफ्तार से नहीं चल सकती हैं तो आप स्लो वॉक करें। स्लो वॉकिंग या टहलने से कूल्हे और घुटनों में होने वाले दर्द से राहत मिलती है और पैरों में जकड़न से भी आराम मिलता है। आप जितना ज़्यादा पैदल चलेंगे उतनी ज़्यादा कैलोरी जला पाएंगे, जिससे मोटापा घटेगा। मोटापा घटाने के लिए सबसे सरल तरीका है कि आप रोज़ाना सुबह शाम 20 से 25 मिनट की वॉकिंग करें और कुछ ही महीनों में आपको फ़र्क दिखने लगेगा। पैदल चलने से आपके दिल का स्वास्थ्य बेहतर बनता है। रोज़ाना वॉक करने से हृदय रोग का जोखिम खासकर वयस्कों में ये कम हो जाता है। वॉक या व्यायाम ये सेल की उम्र बढ़ने को धीमा कर देते हैं। व्यायाम सिर्फ आपको युवा महसूस नहीं कराता, यह वास्तव में आपके गुण स्तरों में उम्र बढ़ने की प्रक्रिया को बंद कर देता है। नियमित रूप से पैदल चलने से उम्र के साथ बढ़ने वाली समस्याओं का असर भी कम हो जाता है, यानी इससे एंटी एजिंग, एजिंग इफेक्ट्स होते हैं। पैदल चलने से हाई ब्लड प्रेशर को कम करने में भी सहायता मिलती है। अगर आप अपने रक्तचाप के स्तर को ठीक रखना चाहते हैं तो हर दिन कम से कम 40 से 50 मिनट वॉकिंग जरूर करें। जो लोग रोजाना नियमित रूप से पैदल चलते हैं उनका डाइजेस्टिव सिस्टम बेहतर बनता है, क्योंकि जो भी खाते हैं वह पैदल चलने से पच जाता है और नियमित रूप से पैदल चलने से ओवरऑल सेहत में भी सुधार होता है। दोस्तों, भोजन के बाद पैदल चलने से 15 मिनट या उससे कम वास्तव में पाचन में मदद कर सकते हैं और आपके ब्लड शुगर के स्तर को सुधार सकता है। नियमित रूप से यदि आप पैदल चलते हैं तो आपके शरीर का लचीलापन बढ़ जाता है। पैदल चलने से ब्रेन स्ट्रोक होने की क्षमता भी जो संभावना है वह कम हो जाती है। और यदि आप टोन्ड बॉडी पाना चाहते हैं तो खूब पैदल चला करें, इससे आपके पोस्चर में भी सुधार हो जाएगा। रोजाना केवल 40 मिनट चलने से अवसाद दूर हो जाता है और नींद न आने की समस्या भी दूर हो जाती है। दोस्तों, कुछ लोगों का मानना है कि बहुत तेज़ रफ्तार से यदि चला जाए तो ही इसका फ़ायदा होता है। वहीं कुछ लोग ऐसा भी कहते हैं कि धीरे-धीरे चलना चाहिए, हल्के-हल्के टहलना काफ़ी फ़ायदेमंद होता है।
तो मैं आपको बता दूं दोस्तों कि चाहे आप धीरे चलें या तेज़ चलें, यह आप पर निर्भर करता है। आपकी सेहत जैसा अलाउड करती है, आप उस हिसाब से आप अपने चलने की गति को निर्धारित कर सकते हैं। क्योंकि चाहे आप धीरे चलें या आप तेज़ चलें, दोनों स्थिति में आपके शरीर को फ़ायदा मिलेगा। लेकिन अगर आप रात के समय खाना खाने के बाद टहल रहे हैं तो सुनिश्चित करें कि आप धीरे धीरे ही टहलें। और यदि सोने से पहले और डिनर के बाद टहला जाए तो इससे आपको शारीरिक और मानसिक तनाव से राहत मिलती है, साथ ही आपको नींद भी अच्छी आएगी। तो दोस्तों, ये थी पैदल चलने के फ़ायदे। उम्मीद है आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। तो अपने दोस्तों मित्रों के साथ इसको शेयर ज़रूर करें ताकि वो भी इसका फ़ायदा उठा सकें। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। आगे भी हम आपके लिए ऐसी स्वास्थ्यवर्धक जानकारियाँ लेकर आते रहेंगे, तो जुड़े रहे remedy updates के साथ। नमस्कार, धन्यवाद।